सब्सक्राइब करें Jumma Kitchen को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचें। Hello friends, welcome to Jumma Kitchen. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनने वाला restaurant style butter chicken. बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही आसान ये रेसिपी है। तो इसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो 2 किलो मैंने ये चिकन लिया है, हड्डी वाला चिकन है। आप चाहें तो बोनलेस में भी इसको बना सकते हैं। चिकन को धो के अच्छे से छलनी में मैंने डाल दिया था। इसका पानी एकदम ड्राई होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चिकन का टिक्का। तो उसके लिए हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। तो 1.5 टीस्पून मैं नमक डाल रही हूँ। नमक मिर्च आप अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं। फिर हम डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च। तो तकरीबन 2 टीस्पून, ज़्यादा भर के नहीं, मैं डाल रही हूँ इसमें पिसी हुई लाल मिर्च। साथ ही में डालेंगे हम 1 टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला। अब डालेंगे हम 2 लेमन का जूस। साथ ही डाल देते हैं हम इसके अंदर दही। तो आधा कप मैंने ये दही ली है और थोड़ा सा इसमें फूड कलर जाने वाला है, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। आप चाहें तो ये डालें, आप चाहें तो नहीं भी डालें। बस इससे जो टिक्का है उसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। तो बस एक ही चुटकी मैंने ये डाल दिया है। और अब डालेंगे हम इसके अंदर 2 टेबलस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। सभी चीज़ें अब हम हाथ से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो चिकन में मैंने सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। दही थोड़ा सा ठीक लीजिएगा, पानी वाला दही नहीं लीजिएगा। तो इसको अब हम फ्रिज में कवर करके 2 घंटे के लिए रख देते हैं। अगर आपके पास टाइम कम है तो कम से कम आधा घंटा ज़रूर इसको मैरिनेट कीजिएगा। तो जब तक हमारा चिकन मैरिनेट हो रहा है, हम इसकी ग्रेवी के लिए तैयारी कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई के अंदर 2 से 3 टेबलस्पून मैंने लिया है ऑयल। तो ऑयल में सबसे पहले डाल देती हूँ मैं 5 से 6 हरी इलायची और 1 फूल जावित्री का, जिसको मैंने इस तरह से खोल लिया है। ये पीसने में आसानी रहेगी। और साथ ही में मैं डाल देती हूँ इसके अंदर 4 मीडियम साइज की प्याज, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो प्याज को अब हम हल्का सा फ्राई करेंगे, बस इतना कि प्याज थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, इसका थोड़ा सा कच्चापन खत्म हो जाए। तो प्याज थोड़ा सा हमारा कलर चेंज कर चुका है। तो अब डाल देते हैं हम इसके अंदर 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, ताकि ये भी पक जाए।
चिकन का जिंजर गार्लिक पेस्ट और स्पाइसेस हम चिकन में डाल चुके हैं, ये ग्रेवी के लिए कर रहे हैं। थोड़ा सा इसको फ्राई कर लिया। अब डाल देते हैं हम इसके अंदर टमाटर। तो 2 किलो चिकन में मैं डाल रही हूँ 1 किलो लाल वाले टमाटर जो कि खट्टे नहीं हैं, इनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। साथ ही मैं डाल देती हूँ 4 से 5 हरी मिर्चें जो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। और डाल देते हैं हम इसके अंदर ये 35 से 40 काजू। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। फिर डाल देते हैं हम इसके अंदर कुछ बेसिक मसाले। तो सबसे पहले डाल रही हूँ 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च नॉर्मल वाली, 1 teaspoon Kashmiri red chilli powder, इससे ग्रेवी का कलर अच्छा आएगा। 1.5 टीस्पून नमक, नमक हम पहले चिकन में डाल चुके हैं तो अपनी पसंद के हिसाब से ले लीजिएगा। और डाल रही हूँ 1 टीस्पून शुगर चीनी। तो चीनी से जो टमाटरों की खटास है वो उसका अच्छा बैलेंस हो जाता है, तो ये डाल लीजिएगा, आपकी ग्रेवी और टेस्टी हो जाएगी। पहले मैं इसको थोड़ा सा ऐसे ही पकने देती हूँ, फिर इसे हम पानी डाल के थोड़ा सा टमाटरों को गलाएंगे। तो 2 मिनट ऐसे ही पकने देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो टमाटर को खुले में पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट भी हो गए हैं इस तरह से। तो इनको अभी हमें अच्छे से गलाना है। तो मैं डाल देती हूँ इसमें 1 ग्लास के करीब पानी। अब हम इन्हें कवर करके तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देते हैं, जब तक कि टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो बस इसको मैं कवर कर देती हूँ और लो फ्लेम पर पकने देती हूँ। तो टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं। बस अब अपनी गैस को हम बंद कर देते हैं, इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, फिर मिक्सी में डाल के हम एकदम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। बहुत अच्छा पीसना है हमें। तो आइए बना लेते हैं हम अपने चिकन का टिक्का। तो पैन में मैंने डाल दिया है 2 टेबलस्पून ऑयल और इसमें हम डाल देते हैं अपने चिकन के पीसेस। तो मैंने लेग पीसेस और थाई के ही पीसेस लिए हैं, आप चाहे तो पूरा चिकन भी ले सकते हैं, लेकिन butter chicken इसी में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो थोड़ी देर के लिए हम इसको इसी तरह से मीडियम फ्लेम पर पकने देते हैं। अब हम अपने चिकन के पीसेस की साइड चेंज करके देखते हैं। ये देखिए पकने लगा है।
सभी पीसेस की साइज चेंज कर देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अब हम इसे कवर कर देते हैं और 5 से 7 मिनट के लिए पकने देते हैं, जब तक कि चिकन हमारा अच्छे से अंदर से गल नहीं जाता और फ्लेम हमारी लो रहेगी। तो देखिए चिकन में अभी काफ़ी पानी है। अब हम अपनी फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देते हैं और इसका पानी हम चलाते हुए ड्राई कर लेंगे। और इसको अब हम इतना पकाएंगे कि इसके ऊपर अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ जाए। देखिए चिकन पर कितना अच्छा सा कलर आ गया है। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त टिक्का इसका तैयार हो गया है। इसको अब हम एक बोल में निकाल लेते हैं और बाकी का जितना भी हमारा चिकन है उसको इसी तरह से हम टिक्के को बना लेते हैं। तो बस एक बोल में निकाल लेती हूँ। इसी तरह से मैं और टिक्का बना लेती हूँ। और जो हमारे बोल में मैरिनेशन थोड़ा सा बचेगा उसको हम एक साइड में रख लेंगे। तो देखिए टिक्का हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें देंगे धुआं। तो इसके लिए मैंने एक फॉइल की कटोरी बना दी है। कोयला हमने जलने रख दिया था, तो इसमें रख देते हैं। डालते हैं थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल और इसको हम कवर करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। तो देखिए मैंने टमाटर, प्याज और जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स थे उनको मिक्सी में डाल के पीस लिया है, ये तैयार है। तो बनाने लगे हैं अब हम butter chicken. तो इसके लिए मैंने कुकिंग पॉट में हाफ कप ऑयल डाल दिया है। साथ ही में मैं डाल देती हूँ इसके अंदर 4 tablespoon butter. Butter chicken डाल रहे हैं, बना रहे हैं तो बटर डालना ज़रूरी है। अब डालेंगे हम इसमें तकरीबन 1 teaspoon Kashmiri red chilli powder. इससे जो ग्रेवी है उसका काफ़ी कलर अच्छा हो जाता है। और इसी के साथ हम डाल देंगे जो हमने ग्रेवी के लिए इंग्रेडिएंट्स पीस कर रखे थे वो, तो ये देख लीजिए। साथ ही में हम डाल देते हैं ये दही का मिक्सचर जो कि हमने चिकन में लगाया था, थोड़ा सा बच गया है। अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। तो ये उछल रहा है, तो इसको मैं कवर करके थोड़ी देर के लिए भून लेती हूँ। तो अब डाल देते हैं हम इसके अंदर तकरीबन 1 कप पानी। तो ये उसी जार में मैंने पानी डाला था जिसमें मैंने ग्रेवी के लिए टमाटर को पीसे थे। उसको मिक्स कर लेती हूँ और इसमें एक बॉईल आने का वेट करती हूँ। तो देखिए ग्रेवी हमारी कितनी अच्छी पक गई है। तो अब डाल देते हैं हम इसके अंदर अपना टिक्का।
मिक्स कर लेते हैं और देखिए कितना ज़बरदस्त ये नज़र आ रहा है। साथ ही में हम डाल देते हैं इसके अंदर 1 टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला और 2 टेबलस्पून कसूरी मेथी का पाउडर। तो ये मैंने पैन में डाल के हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था, फिर हाथ से इसको मैंने क्रश कर लिया है। तो ये डाल देते हैं हम। सभी चीज़ें मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये अच्छे से सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब मैं इसको कवर कर देती हूँ और 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देती हूँ ताकि जो चिकन है उसके अंदर ग्रेवी का अच्छे से फ्लेवर आ जाए। तो चिकन को पकते हुए हो गए हैं 5 मिनट। अब हम डाल देते हैं इसके अंदर फ्रेश क्रीम। तो मैं अमूल की फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ, आधा कप डालूंगी। आप चाहें तो ताज़े दूध की मलाई भी ले सकते हैं। मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। बहुत ही खूबसूरत ये नज़र आ रहा है और बेहतरीन इसमें से खुशबू आ रही है। कोयले का जो हमने धुआं दिया था उससे इसका जो फ्लेवर है एकदम चेंज हो जाता है। तो बस इसको अब हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, 1 से 2 मिनट पकाएंगे कवर करने के बाद। तो देखिए butter chicken हमारा रेडी हो गया है। गैस को हम बंद कर देते हैं। 2 मिनट इसको कवर करके छोड़ते हैं, फिर आपको डिश आउट करके दिखाते हैं।
तो देखिए तैयार है हमारा butter chicken. इतना ज़बरदस्त ये नज़र आ रहा है, बहुत ही खुशबूदार, जायकेदार। आप सर्व कीजिए इसको बटर नान के साथ या फिर कुछ लोगों को राइस के साथ भी पसंद होता है तो राइस के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।